हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? दशहरा की सभी सभी को राम राम बहुत बहुत। तो सुबह मॉर्निंग में हम वॉक करने के लिए आ गए थे क्योंकि आज की छुट्टी थी। दशहरा की छुट्टी होने के कारण हमारा बाहर आना हो पाया नहीं, तो सुबह ही स्कूल के लिए हम लग जाते हैं। वहाँ से वॉक करने के बाद मैंने बनाया बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट, क्योंकि आज का पूरा दिन हमारा पैक है, मतलब काम के लिए हमने, क्योंकि इनकी भी छुट्टी थी तो सोचा कि घर का कुछ काम निकाल लिया जाए, दिवाली की साफ़ सफाई निकाल लिया जाए। तो एक रूम निकाला था, तो उसके लिए मैंने सोचा कि पहले पेट पूजा कर ली जाए, सबकी पेट पूजा हो जाएगी, उसके बाद ही काम स्टार्ट करेंगे। तो मैंने कहा यही ईजी रहेगा, बच्चों को सैंडविच खाना था, अब टमाटर भी नहीं थे तो मैंने कहा क्या ही करूँ, अब मैंने कहा सिंपल सा ही बना देती हूँ। तो इस तरह से मैंने बनाया, बच्चों को बहुत ही पसंद आया। ये मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं आटे वाले, और उसके ऊपर मैंने ये देखो टोमेटो केचप डाला है। और ये सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बड़ी टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। जो चीज़ नहीं भी है घर में तो उसको आप नहीं है तो भी आप उस चीज़ को बना ही सकते हो। मैंने तो यही सीखा है कि नहीं ये जुगाड़ करना सीखो। अगर आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो आप उसमें मलाई का यूज़ कर सकते हो। और ये मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस भी है, अगर नहीं भी है तो आप इस पर चिली फ्लेक्स ऑर्गेनो वगैरह डाल के इसका फ्लेवर आप बढ़ा सकते हो। इस तरह से मैंने थोड़ा थोड़ा ही डाला, बच्चे खाते नहीं हैं मिर्ची वाला तो फिर चिक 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 होती है युवान की, तो उस वजह से मैंने थोड़ा थोड़ा ही डाला था। और बस इसको अच्छे से फैला देंगे सारे पे, और इसके ऊपर एक एक चीज़ की स्लाइस रखने के बाद इसको बढ़िया से रोस्ट कर लेंगे हम। आप किस तरह से बनाते हो मुझे कमेंट में बताना ज़रूर, और ये रेसिपी आपको कैसी कैसी लगी ये भी ज़रूर बताना। सिंपल सी रेसिपी आप फटाफट से बना सकते हो, कहीं जा रहे हो फटाफट से पराठे बनाने में उसमें टाइम लगता है तो आप इस तरह से भी बना के रख के ले जा सकते हो और रास्ते में बढ़िया से इंजॉय कर सकते हो। और हम ऐसे घर जाते हैं तो कभी-कभी मैं भी इस तरह से ही बना के, इसमें टाइम भी नहीं लगता है, फटाफट से बन भी जाता है और बच्चे भी खुशी-खुशी खा लेते हैं। इस तरह से बना के हम इसको बढ़िया से घी या बटर से आप इसको अच्छे से रोस्ट कर सकते हैं। और रोस्ट करने के बाद बच्चे इंजॉय करते हैं हमारे। अब इसको मैं रोस्ट कर लूँगी। और आपके यहाँ दशहरा पे किस तरह से मनाई जाता है दशहरा? हमारे यहाँ तो गाड़ियों को पूजा जाता है इस तरह से, और मिठाई विठाई का इतना है नहीं, नारियल फोड़ते हैं हमारे यहाँ, वो मंदिरों पे भी जाते हैं। इस बार क्या हुआ हमारे यहाँ जो पास में दशहरा पे रावण जलता है तो इस बार नहीं हुआ क्योंकि वहाँ कुछ कमी हो गई थी कि क्या ही हो गया था। तो इस तरह से हमें भी शाम को ही पता चला। बच्चे तो खुश हो रहे थे कि हम शाम को जाएंगे, वहाँ से टॉयज़ लेके आएंगे ये वो, बट क्या ही करें, वो हुआ ही नहीं। अब ये मेरे रेडी हो चुके हैं सैंडविच, अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं और इनको बढ़िया से खा पी के हम अपने काम में लग जाएंगे आज।
<coughs> सॉरी, ये रेडी हो चुके हैं। मैं बच्चों को बुला लेती हूँ, बच्चे अपने एंजॉय कर रहे हैं, खेल रहे हैं। वहाँ से आके वो सीधे वो लूडो में लग गए, उनकी छुट्टियाँ चल लग गई है दो दिन की, तो वो मज़े में लगे हैं, आते ही खेलने लग गए वो दोनों। और मैंने उनको खिला पिला के अब काम भी करना ही है, तो गद्दे वगैरह जो कंबल ब्लैंकेट्स जो निकले थे तो देखिए पूरा घर ही फैला <laughs> फैल जाता है थोड़ा सा काम निकालते। ऊपर छत पे डाले थे सारे कपड़े वपड़े सुखाने के लिए, तो ये ऊपर भी आ गए मस्ती करने। इनको तो बड़ा ही अच्छा लग रहा था कि चलो हमें तो नए नए <laughs> खेलने के लिए नया नया कुछ मिल गया, और दोनों ही बड़े मज़े से खेल रहे थे। युवान देखो उसको टॉय मिल गया है, टैडी नया वाला, तो उसको ही लेके खेलने लगा। और ये देखिए मेरा हार श्रृंगार का पौधा, इसमें कितने भर भर के इसमें फूल आए हैं, तो सोचो मैंने इसको सुबह सूट कर लिया था। आप ये पौधा ज़रूर अपने घर में लगाएं। बोलते हैं कि ये समुद्र मंथन हुआ था तब ये पौधा समुद्र मंथन से निकला था। शाम को अब दशहरा तो यहाँ पे रावण तो चला नहीं, तो युवान रोने लगा, तो उसको स्कूल से ये बना के दिया था क्यूट सा रावण। तो हमने सोचा कि चलो इसी को जलाते हैं, तो इसमें थोड़े थोड़े पटाखे लगाए थे और इसको हमने ऊपर छत पे जलाया था, तो वो भी खुश हो गया कि चलो रावण जल गया, दुनिया का सबसे छोटा ही रावण हो गया ये तो। तो हमने ये छत पे रात को सारे काम से फ्री होके हमने फिर ये, ये युवान का ये जलाया। अब दिन का खाना तो हमने बनाया ही नहीं था, बाहर से ही ऑर्डर किया था क्योंकि मैं बहुत थक गई थी, मेरे से नहीं बनाया जा रहा था। और ये बच्चों ने कर करा के इसको जला दिया, बड़ा अच्छा सा लग रहा था ये, और बच्चे भी खुश हो गए थे इसको जला के। उसके बाद हमने गाड़ी वाड़ी की पूजा की और थक भी इतनी गई थी कि सारा कुछ सूट भी नहीं हो पाया। आज का व्लॉग मेरा ऐसा ही है। काफ़ी लोगों का की रिक्वायरमेंट थी कि आप व्लॉग डाला करो, ऐसा वैसा मत, तो हम हमें देखना है, आप अच्छा डालते हो ये वो। तो मैंने सोचा कि छोटा सा मैं डाल ही देती हूँ और इस तरह से हमने डाला था। हमारे पास में भी एक गमी हो गई थी, तो हम ज़्यादा ताम झाम हमारे सोसाइटी में भी कुछ और साल बनता था वो भी नहीं हुआ। और मैंने आज कुछ प्लांट भी बाहर के जो मेन गेट है वहाँ के आगे के जो प्लांट्स थे वो भी सारे धो के अच्छे से उनको भी सेट किया था, तो काफ़ी ड्राई लीफ वगैरह वो सारी हटाए। उसके बाद हम थोड़ी देर मार्केट भी घूमने गए थे, बच्चों को टॉय वॉय वगैरह लेने थे। आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और आपको कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बनाना। Thank you, bye bye.